नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। R O A R O re exam 2024 के टॉप 20 GK MCQ भाग 36 में आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो न केवल आर ओ ए आर ओ बल्कि UPPCS, BPSC, R O A R O, Uttar Pradesh police, SSC सभी के लिए समान रूप से उपयोगी महत्वपूर्ण है। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? और आपके ऑप्शंस हैं स्थानीय स्वशासन लॉर्ड लिटन, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली, राज अपहरण नीति लॉर्ड डलहौजी और अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो आप देखेंगे सभी ऑप्शन सही हैं, बस ऑप्शन ए गलत है क्योंकि स्थानीय स्वशासन लॉर्ड लिटन ने नहीं लॉर्ड रिपन ने किया था। Option A the right answer. प्रश्न संख्या दो पे आते हैं। 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? चंडीगढ़, नागपुर, हैदराबाद अथवा पांडिचेरी। तो देखेंगे 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना पांडिचेरी में हुई थी। Option D the right answer. प्रश्न संख्या तीन, 1975 के आपातकाल का विरोध करने वालों को सम्मानित करने के लिए प्रतिवर्ष किस तारीख को संविधान हत्या दिवस मनाया जाएगा? और आपके ऑप्शन हैं 26 जनवरी, 25 जून, 15 अगस्त अथवा 2 अक्टूबर। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी 25 जून। भारत सरकार ने घोषणा की है कि आपातकाल के दौरान अन्याय का विरोध करने और लड़ने वालों को सम्मानित करने के लिए 25 जून को प्रतिवर्ष संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाया जाएगा। प्रश्न संख्या चार, किस देश ने जालसाजी से निपटने के लिए सबसे पहले अपनी मुद्रा पर त्रिआयामी होलोग्राम तकनीक शामिल की है? और आपके ऑप्शन हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, जर्मनी अथवा कनाडा। तो सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी जापान। 3 जुलाई 2024 को जापान ने 10,000 येन, 5,000 येन और 1,000 येन के जो उसके बैंक नोट हैं उनको जो है जालसाजी से निपटने के लिए उस पर त्रिआयामी होलोग्राम तकनीक की सुविधा दी है, जो किसी भी देश की मुद्रा पर इस तरह का पहला उपयोग है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा जापान। प्रश्न संख्या पांच, केंद्र और राज्यों के मध्य सामूहिक महत्व के विषयों की जांच एवं बहस के लिए अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कौन करता है? आपके ऑप्शन हैं संसद, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय अथवा राष्ट्रपति। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति। संविधान का अनुच्छेद दो केंद्र तथा राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान करता है और इस संदर्भ में राष्ट्रपति को जो है सार्वजनिक हित में ऐसी परिषद का गठन करने की शक्ति दी गई है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा।
प्रश्न संख्या छह, केंद्र एवं राज्यों के बीच कराधान व्यवस्था का निर्धारण की सिफारिश राष्ट्रपति से कौन करता है? आपके ऑप्शन हैं वित्त मंत्रालय, वित्त आयोग, आरबीआई अथवा प्रधानमंत्री कार्यालय। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, वित्त आयोग। केंद्र एवं राज्यों के बीच कराधान व्यवस्था का निर्धारण और ऐसी प्राप्तियों का राज्यों के बीच हिस्सेदारी का निर्धारण करने की सिफारिश राष्ट्रपति से वित्त आयोग करता है। आप जानते हैं कि वित्त आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत राष्ट्रपति प्रत्येक पाँच वर्ष में करता है और वित्त आयोग एक अर्धन्यायिक निकाय है। Option B the right answer. प्रश्न संख्या सात, राज्य विधानमंडल में बैठक आयोजित करने के लिए आवश्यक कोरम क्या है? आपके ऑप्शन है पहला, तीस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी कम हो। दूसरा, सदन की कुल सदस्यता का आधा। तीसरा, सदन की कुल सदस्यता का एक चौथाई। और चौथा, दस सदस्य या सदन के कुल सदस्यों का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, दस सदस्य या सदन के कुल सदस्यों का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। प्रश्न संख्या आठ, किसी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता पाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दशा पूरी करनी होती है? आपके ऑप्शंस हैं कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता, दूसरा कम से कम दो राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता, और तीसरा राज्य चार अथवा अधिक राज्यों में वैध मतों का आठ प्रतिशत मत अथवा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसी भी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता के लिए आपको कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता होनी चाहिए। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा देश लाल सागर से सीमा नहीं बनाता है? सऊदी अरब, यमन, जिबूती अथवा लीबिया। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, लीबिया। लाल सागर से निम्नलिखित देश जो है सीमा बनाते हैं, जिनमें सऊदी अरब, यमन, मिस्र, सूडान, इरिट्रिया और जिबूती हैं, जबकि लीबिया जो है भूमध्य सागर से सीमा बनाती है। Option D the right answer. प्रश्न संख्या दस, यूराल और वोल्गा नदी किस सागर में आकर गिरती हैं? काला सागर, भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर अथवा लाल सागर। तो देखेंगे कैस्पियन सागर जो है यूरोप और एशिया की सीमा पर अवस्थित है और यूराल और वोल्गा नदियां जो है कैस्पियन सागर में आकर गिरती हैं। Option C the right answer. प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में स्थित घास का मैदान है <clears throat> और दूसरा, यह एक उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? आपके ऑप्शन हैं केवल एक, केवल दो, दोनों गलत अथवा दोनों सही। तो देखेंगे डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया के मरे डार्लिंग बेसिन स्थित घास का मैदान है, ये तो सही है। यह एक उष्णकटिबंधीय घास का मैदान नहीं है, यह एक शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, केवल एक।
प्रश्न संख्या बारह, बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से कौन सी नहर जोड़ती है? आपके ऑप्शन हैं पनामा नहर, स्वेज नहर, कील नहर अथवा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखेंगे बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जो है कील नहर जोड़ती है, option C the right answer. जबकि पनामा नहर प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। स्वेज नहर जो है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ओके, प्रश्न संख्या तेरह, विभिन्न प्रकार की मिट्टियों की जलधारण क्षमता का घटता हुआ क्रम क्या है? आपके ऑप्शन है मृत्तिका, गाद, बालू, मृत्तिका, बालू, गाद, बालू, गाद, मृत्तिका अथवा गाद, बालू, मृत्तिका। तो आप देखेंगे मिट्टियों की जलधारण क्षमता उनके रंध्रांशों के आकार पर निर्भर, निर्भर जो करती है और रंध्रांशों के आकार बड़े होने पर मिट्टी की जलधारण क्षमता कम हो जाती है। अतः मिट्टियों की जलधारण क्षमता क्रमशः होगी मृत्तिका, फिर गाद, फिर बालू। Option A the right answer. प्रश्न संख्या चौदह पे आते हैं। अफगानिस्तान पर आधिप-, आधिपत्य के समय बाबर को किसने भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया था? उस्ताद अली, मुस्तफ़ा, दौलत खान अथवा हसन खान। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, दौलत खान। दौलत खान जो है इब्राहिम लोदी के शासन में पंजाब का राज्यपाल था। दौलत खान को घमंडी राजा इब्राहिम लोदी द्वारा बुरी तरीके से अपमानित किया गया था और इब्राहिम लोदी के अहंकार से नाराज होकर दौलत खान ने बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया था। Option C the right answer. प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? चेदी, सोतिथवती, अस्मक, पोटिल, कंबोज अथवा हाटक या अंग राजगृह। इसमें पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसमें अंग सुमेलित नहीं है क्योंकि अंग जनपद की राजधानी राजगृह नहीं बल्कि चंपा थी। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या सोलह, सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में किसने स्थापित किया था? कनिष्क, उदयन, प्रसेनजीत अथवा बिंबसार। तो देखेंगे उदयन ने दो नदियों सोन और गंगा के संगम पर पाटलिपुत्र शहर की नींव रखी थी और साम्राज्य में पाटलिपुत्र के केंद्रीय स्थान के होने के कारण उन्होंने अपनी राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र जो है स्थानांतरित कर दी थी। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब रहेगा उदयन। प्रश्न संख्या सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा लागत जन्य मुद्रास्फीति का कारक है? आपके ऑप्शन है मुद्रा पूर्ति में वृद्धि, कर में कमी, सार्वजनिक खर्च में वृद्धि अथवा मजदूरी दर में बढ़ोतरी।
तो देखेंगे लागत जन्य मुद्रास्फीति का कारण होता है मजदूरी दर में बढ़ोतरी। Option D the right answer. प्रश्न संख्या अठारह, मुद्रास्फीति की दर में किस वार्षिक वृद्धि को हाइपर मुद्रास्फीति कहा जाता है? एक अंकीय, दो अंकीय, चार अंकीय अथवा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखेंगे हाइपर मुद्रास्फीति या हाइपर इन्फ्लेशन उस स्थिति को कहते हैं जहां कीमतें खतरनाक रूप से उच्च दर से बढ़ती हैं। कीमतें इतनी तेजी से बढ़ती हैं कि इसके पर, जो इसके परिमाण होते हैं उसको मापना मुश्किल हो जाता है। हालांकि मात्रात्मक शब्दों में जब कीमतें प्रतिवर्ष एक हज़ार से ऊपर यानी कि चार अंकों में बढ़ जाती हैं तो इसे हाइपर इन्फ्लेशन कहा जाता है। Option C the right answer. प्रश्न संख्या उन्नीस, जिन शेयरों का क्रय विक्रय नियमित रूप से प्रतिदिन शेयर बाजार में होता है ऐसे शेयर क्या कहलाते हैं? Right share, active share, bonus share अथवा कंट्रेरियन शेयर। तो देखेंगे जिन शेयरों का क्रय विक्रय नियमित रूप से प्रतिदिन शेयर बाजार में होता है ऐसे शेयर जो है एक्टिव शेयर कहलाते हैं। Option B the right answer. आज का अंतिम प्रश्न, भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन सी हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है? आपके ऑप्शन हैं रावी, सतलज, ब्यास अथवा चिनाब। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी सतलज। सतलज नदी तिब्बत स्थित राकस झील से निकलती है और यह उत्तर पश्चिमी दिशा में बहते हुए सिपकी दर्रे के पास हिमाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है। यह हिमालय की सभी श्रेणियों को काटकर गहरे गार्ज का निर्माण करती है और आगे चलकर यह व्यास नदी में मिल जाती है। सतलज नदी कुल लंबाई लगभग 1500 किलोमीटर है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे भाग छत्तीस के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।